ओम शांति। सुख देने वाला शिव बाबा संगम पर आकर हमें रोज़ ज्ञान रत्नों से सजाकर हमें अपने पाप दग्ध करने की नई नई विधियाँ बताते हैं ताकि हम विकर्मों के बोझ से मुक्त हो सकें, स्वयं को पावन बनाकर नई दुनिया में जाने के योग्य बना सकें। आज 12 अगस्त 2021 के महावाक्यों में कुछ इसी प्रकार की बातें बाबा ने स्पष्ट की। आइए रिवाइज करते हैं आज के मुरली की विशेष बातों को। बाप हम बच्चों को हर रोज़ याद का अभ्यास करने का इशारा क्यों देते रहते हैं? क्योंकि याद से ही आत्मा पावन बनेगी, याद से ही पूरा वर्षा ले सकेंगे, आत्मा के सब बंधन खलास हो जाएंगे, विकर्मों से मुक्त हो जाएंगे, सजाओं से छूट जाएंगे, खुशी रहेगी, मंजिल समीप अनुभव होगी, कभी भी थकेंगे नहीं, बेहद का सुख पाएंगे। कंट्रास्ट की बातें। सतयुग में हद के बाप के बनते, अभी सिर्फ तुम ब्राह्मण बच्चे बेहद के बाप के बने हो। रावण राज्य में हम पुजारी बने हैं, राम राज्य में पूज्य थे। अभी आत्मा पतित बनी है, सतयुग में होती है पावन। काम चिता पर बैठ तुम जल मरे हो, अब ज्ञान चिता पर बैठ पवित्र बनते हो। पांडव और कौरवों की लड़ाई है नहीं, यौवन अभी लड़ रहे हैं। क्या करने से क्या हो जाता है? देह अभिमान में आने से खुशी गायब हो जाती है। देही अभिमानी बनते हो तो बाप को याद करते हो। अगर बाप को छोड़ा तो बेहद का वर्षा मिल नहीं सकेगा। कोई विकर्म करेंगे तो सज़ा बहुत खाएंगे। ब्रह्मा मुख वंशावली ब्राह्मण बनते तो बाप से वर्षा लेते हो। याद करेंगे तो तमो प्रधान से सतो प्रधान बनेंगे। पवित्र नहीं बनेंगे तो याद कर नहीं सकेंगे। यह बचपन भूले तो आज हंसते हो, कल रोना पड़ेगा। स्कूल में नहीं पढ़ते तो पढ़े लिखे के आगे भरी ढोएंगे। बाप को पूरा याद नहीं करेंगे तो प्रजा के भी नौकर चाकर जाए बनेंगे। चिंतन करते रहो तो बेड़ा पार हो जाएगा। हम बच्चे कौन सी बातें जानते और समझते हैं? बेहद के बाप से हम बेहद का वर्षा ले रहे हैं। दुनिया में आज क्या है, कल क्या होना है। पुरानी दुनिया ख़त्म हुई की हुई, इसलिए अब जल्दी बाप से वर्षा लेना है। हम बाप के बन चुके हैं। योग से बहुत बल मिलता है। हम पावन दुनिया में जा रहे हैं। जो ब्राह्मण बनेंगे वही निमित्त बनेंगे। याद न करने का परिणाम, बाप को प्यार कैसे करेंगे? तकलीफ होगी, पिछाड़ी में बहुत रोना पड़ेगा, सतोप्रधान बन नहीं सकते, दुख उठाते हैं। होली हंस आत्माओं की विशेषताएं इस प्रकार हैं। वे हर एक की विशेषता को देखते और हर एक की विशेषता का वर्णन करते हैं। किसी की कमजोरी का वर्णन नहीं करते। विशेषताओं को ग्रहण करते हैं, कमजोरियों को मिटाते हैं। जिस समय किसी की कमजोरी देखते या सुनते तो ऐसे समझते कि यह मेरी कमजोरी है, इनकी नहीं। हम सब एक ही बाप के हैं, एक ही परिवार के, एक की माला के मणके हैं। याद को बढ़ाने के लिए क्या पुरुषार्थ करें? कर्म करते हुए याद करना भूल जाते हो या फुर्सत नहीं मिलती है तो बैठकर बाप को याद करो। आपस में तुम मिलते हो तो भी यह कोशिश करो कि हम बाबा को याद करें। मिलकर बैठने से तुम याद अच्छा करेंगे, मदद मिलेगी। यहाँ आओ या न आओ, सिर्फ एक बाप को याद रखो। घर में रहो, सिर्फ बाप को याद करते रहो। मंत्र लिया फिर भल कहीं भी चले जाओ। अगर किसी कारण से नहीं आ सकते हैं, बरसात पड़ती है अथवा कर्फ्यू लगता है, कोई बाहर नहीं निकल सकते, बाप कहते हैं हर्जा नहीं है, कहीं भी रहते तुम याद में रहो, चलते फिरते याद करो। औरों को यही कहो, बाप को याद करने से विकर्म विनाश होंगे और देवता बन जाएंगे। अपनी अवस्था को देखते रहो। मनुष्य आत्माओं को ज्ञान की कौन सी पॉइंट समझानी है? बाप की याद से ही आत्मा पावन बनेगी और कोई उपाय नहीं है। सबसे पुरुषोत्तम सतयुग के लक्ष्मी नारायण थे। इनको ऐसा पुरुषोत्तम बनाने वाला अर्थात स्वर्ग की स्थापना करने वाला बाप है। सब आत्माओं को पावन बनाने वाला पतित पावन बाप ही है। सबसे उत्तम से उत्तम पुरुष बनाने वाला है बाप। जो पूज्य थे वही फिर पुजारी बने हैं। अभी रावण राज्य का अंत है, हम पुजारी से फिर पूज्य बनते हैं। ये थी आज के मुरली की विशेष बातें। बाबा ने आज हमें विशेष तौर पर याद पर अटेंशन देने के लिए कहा, जिससे हम आत्माएं न केवल पावन बनेंगी बल्कि हमारे सब दुख दूर होंगे, आत्मा सुख का अनुभव करेगी, विकर्म दग्ध होंगे और अन्य कई बातें। कमेंट बॉक्स में लिखकर अवश्य बताइएगा आज की मुरली से कौन सी बात आपको अच्छी लगी जिसे आप धारण करेंगे। ओम शांति।